पाच बात हैं जो हर employee को पता होनी चाहिए Number 1, CTC move आया है CTC की कोई भी legal definition नहीं है, labor laws में CTC नाम कहीं भी नहीं है CTC में company जो चाहे वो heads add कर सकती है इसलिए आपको अपनी gross salary पता होनी चाहिए Number 2, statutory deductions आपके salary slips है, अगर PF, ESI, labor welfare fund, professional tax या और भी इस तरह का कोई deduction हो रहा है तो you must know why, as well as उसकी calculation Number 3, employee rights आपको पता होना चीए, gratuity, bonus, leave with wages, notice pay, earned leave, etc जो आपके अधिकार है, कितनी मिलती है, कब मिलती है और अगर आपको नहीं मिली है, तो क्यों नहीं मिली है Number 4, basics of income tax आपको पता होना चीए, exemptions क्या होते है, deductions क्या होते है किस तरह इन्हें यूज करके, आप अपना income tax बचा सकते हैं या उसे optimize कर सकते है कब आपको अपना return फाइल करना है, advance tax की dates क्या है, etc Last number 5, joining and exit formalities Salary negotiation कैसे करते हैं, offer letter क्या है, UN number क्या है, ESI number क्या है Job join करते समय और छोड़ते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए सुनने में बहुत overwhelming लगता है, लेकिन यकी मानिये दोस्तों आदे गंटे के अंदर आपकी सारी information ले सकते हैं हमने एक page बनाया है, labellaw advisor.in slash 5thinks वहाँ पर जाएए और इन सारी शीरों के related detailed videos आपको वहाँ पर मिल जाएए